जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए अम्ल क्षार सिद्धांत का चौथा सिद्धांत लेके आए हैं, जिसको बोला जाता है लक्स फ्लड का अम्ल क्षार सिद्धांत। तो आइए जानते हैं लक्स फ्लड ने अम्ल क्षार के बारे में क्या-क्या बताया। उन्नीस सौ उनतीस में जर्मन वैज्ञानिक हरमन लक्स ने अम्ल क्षार सिद्धांत प्रतिपादित किया। बच्चों उन्नीस सौ उनतीस की बात है जब जर्मन वैज्ञानिक हरमन लक्स ने अम्ल क्षार के लिए एक नया सिद्धांत दिया। लक्स का यह सिद्धांत बाद में उन्नीस सौ सैंतालीस में हाकोन फ्लड सिरका ने संशोधित किया, जिसके बाद यह लक्स फ्लड अम्ल क्षार संकल्पना कही गई। बच्चों उन्नीस सौ उनतीस में तो हरमन लक्स ने ये अम्ल क्षार सिद्धांत दिया था, लेकिन बाद में उन्नीस सौ सैंतालीस में एक दूसरे वैज्ञानिक हुए हाकोन फ्लड सिरका, जिन्होंने इसमें काफी संशोधन किया, काफी इसकी कमियों को दूर किया और उसके बाद जब यह सिद्धांत पूरी तरह से सत्यापित होने के बाद, पूरी तरह सही सिद्ध होने के बाद प्रस्तुत किया गया, तो लोगों के बीच में यह लक्स फ्लड अम्ल क्षार संकल्पना या सिद्धांत के नाम से प्रसिद्ध हुआ। यह सिद्धांत ऑक्साइड आयन सिद्धांत भी कहलाता है। बच्चों लक्स फ्लड ने जो है ऑक्साइड आयन को आधार मान के अम्ल क्षार सिद्धांत को प्रतिपादित दिया था, अम्ल क्षार की पहचान के बारे में बताया था, इसलिए संक्षेप में इसे ऑक्साइड आयन सिद्धांत भी कहा जाता है। कैसे, वो हम जानेंगे आगे। तो अब बात परिभाषा की कर लेते हैं। तो सर यहाँ पे दो लाइनें लिखी हुई हैं, दो लाइनों में ही सब कुछ है। ऑक्साइड आयन ग्राही लक्स फ्लड अम्ल कहलाता है, जबकि ऑक्साइड आयन दाता लक्स फ्लड क्षार कहलाता है। ध्यान रखिएगा, जो भी लक्स फ्लड सिद्धांत के अनुसार क्षार है वो तो ऑक्साइड आयन देने वाला होगा, और जो ऑक्साइड आयन ग्रहण करेगा ओ माइनस टू लेगा, वो कहलाएगा लक्स फ्लड अम्ल। क्या ये क्लियर है आपको? तो ओ माइनस टू यानी ऑक्साइड आयन दाता जो है वो लक्स फ्लड क्षार कहलाएगा, और ऑक्साइड आयन ग्राही यानी कि लेने वाला लक्स फ्लड अम्ल कहलाएगा। ये हम सब उदाहरण की सहायता से आपको स्पष्ट करेंगे और बिल्कुल क्लियर करा के भेजेंगे, चिंता बिल्कुल ना करें। बस ये परिभाषाएं हैं जो आपको आनी चाहिए ताकि जो बहुविकल्पी सवाल बनते हैं वो आप कर सकें और कोई पूछे तो उसको बता भी सके, है ना, जरूरी है ना जी। लक्स फ्लड अम्ल क्षार सिद्धांत क्या है? तो लक्स फ्लड अम्ल क्षार सिद्धांत जो है वो ऑक्साइड आयन सिद्धांत कहलाता है, ऐसा आपने ऊपर पढ़ा था। यही वो आधार है कि भैया ऑक्साइड आयन दाता, ऑक्साइड आयन ग्राही। तो ये एक लाइन में कोई पूछे या बताना हो तो आप क्या बताएंगे? ऑक्साइड आयन लेने वाला लक्स फ्लड अम्ल, ऑक्साइड आयन देने वाला लक्स फ्लड क्षार। क्लियर है? चलिए अब उदाहरण से स्पष्ट करेंगे हम।
तो चलिए पहला पदार्थ लिया हुआ है MgO, ये पदार्थ हमने ले लिया है। तो MgO पदार्थ जो है वो अपघटित होने के बाद दो प्रकार के आयन देता है। आप जानते हैं ये आयनिक पदार्थ होता है, तो यहाँ पे जब ये लवण MgO अपघटित होगा तो ये देगा Mg plus two और O minus two. अभी अभी आपने ऊपर पढ़ा था कि ऐसा पदार्थ जो ऑक्साइड आयन यानी कि O minus two देता है क्या कहलाएगा? लक्स फ्लड क्षार। तो MgO जो है वो ऑक्साइड आयन दे रहा है, देने वाला है। सर CaO को देखिए, CaO भी यहाँ पर कैल्शियम आयन और ऑक्साइड आयन दे रहा है। अब Al2O3 को देख लीजिए तो Al2O3 भी ऑक्साइड आयन दे रहा है। तो ऐसे पदार्थ जो ऑक्साइड आयन या O minus two देते हैं, दाता है O minus two के, क्या कहलाएंगे? तो वो कहलाएंगे जी लक्स फ्लड क्षार, भूलिएगा नहीं। तो आप ही बताइए MgO, CaO, Al2O3 तीनों क्या कर रहे हैं? तीनों ऑक्साइड आयन दाता है, O minus two देते हैं, तो ये कहलाएंगे लक्स फ्लड क्षार। तो मैं यहाँ पे अगर लिखना चाहूं तो क्या लिखूंगा जी? तो ये तीनों हो गए जी लक्स फ्लड क्षार, क्योंकि इन्होंने ऑक्साइड आयन दिया है। अब इस केस को देखिए, यहाँ पे SiO2 जो है वो O minus two यानी कि ऑक्साइड आयन के साथ क्रिया कर रहा है और बना रहा है SiO3 minus two ion. तो आप बताइए SiO2 जो यहाँ पे ऑक्साइड है वो कैसा होगा, उसकी प्रकृति कैसी होगी? तो SiO2 ने ऑक्साइड आयन ग्रहण किया है, लिया है, तो क्या होगा सर? SiO2 होगा लक्स फ्लड अम्ल। अब ये देखिए SO3 भी ऑक्साइड आयन लेके क्या बना रहा है? SO4 minus two sulphate ion बना रहा है। तो SO3 जो यहाँ पे सल्फर का ये सल्फर ट्राइऑक्साइड है, इसकी प्रकृति कैसी होगी, कैसा होगा ये? सर ये होगा अम्लीय। क्लियर है? किसके अनुसार? लक्स फ्लड सिद्धांत के अनुसार, ऑक्साइड आयन के अनुसार। सर यहाँ पे देखिए P4O10 जो है वो भी ऑक्साइड आयन ग्रहण कर रहा है और क्या बना रहा है? PO4 three minus. तो PO4O10 ने यहाँ पे ऑक्साइड आयन ग्रहण किया है, लेने वाला है, तो ये क्या होगा? ये होगा बिल्कुल सही लक्स फ्लड अम्ल। सर चौथा एग्जाम्पल में भी देखिए CO2 जो है वो ऑक्साइड आयन को ले रहा है, ग्रहण कर रहा है और बना रहा है CO3 minus two carbonate ion. तो यहाँ पे ये जो चारों एग्जाम्पल हैं, चारों ऑक्साइड है, SiO2, SO3, P4O10, CO2, इनकी प्रकृति कैसी होगी? सर ये चारों ऑक्साइड आयन लेने वाले हैं, तो जो ऑक्साइड आयन लेता है वो क्या कहलाता है जी? वो कहलाता है लक्स फ्लड अम्ल।
तो ये चारों पदार्थ जो होंगे ये चारों कहलाएंगे लक्स फ्लड अम्ल। क्लियर है? क्यों? क्योंकि ऑक्साइड आयन ले रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे अभिक्रिया आ गई है, CaO CO2 के साथ अभिक्रिया कर रहा है, अभिकृत होके CaCO3 का निर्माण कर रहा है। इस अभिक्रिया में आपको बताना है कि जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले CaO और CO2 हैं उनमें कौन अम्लीय है और कौन क्षारीय है, यानी कौन सा ऑक्साइड अम्लीय है और कौन सा ऑक्साइड क्षारीय, क्योंकि दोनों ही ऑक्साइड है प्रभु और अभिक्रिया निर्जलीय है, जल का प्रयोग नहीं हो रहा है। तो यहाँ ऐसे अभिक्रिया के लिए ही तो बनाया गया है लक्स फ्लड अम्ल क्षार सिद्धांत। सर वो तो ठीक है, लेकिन इस अभिक्रिया में कैसे बताएंगे, क्योंकि ना तो ऑक्साइड आयन देने वाला दिख रहा है, ना ऑक्साइड आयन यानी कि O minus two देने वाला लेने वाला कोई नहीं दिख रहा है। अब मैं क्या करूं? अरे घबरा काहे रहे हो भाई, बहुत ही सरल है। आप देखो कौन ऑक्सीजन दाता है, O कौन दे रहा है, O परमाणु। O परमाणु तो पहचान सकते हो ना, बहुत सरल है। तो आओ, नहीं तो मैं हूं ना आपके साथ, चिंता काहे करते हैं, बस थोड़ा ध्यान से मेरी बात को सुन लीजिए। CaO CO2 के साथ अभिक्रिया करके CaCO3 बना रहा है। अब आप यहाँ पे देखिए किसकी ऑक्सीजन कम हुई और किसकी ऑक्सीजन बढ़ी। सर CO2 से CO3 बना है, बिल्कुल सही। CaO से ऑक्सीजन दे रहा है, कौन ले रहा है? CO2। Clear हो रहा है? तो यहाँ पे CaO ने क्या किया है, ऑक्सीजन दी है, ऑक्साइड आयन दिया है, किसको दिया है? CO2 को दिया है, और यहां पर बन गया है CaCO3। तो सर क्लियर हुआ आपको, देने वाला कौन है? ऑक्साइड आयन, देने वाला CaO है, लेने वाला कौन है? CO2। तो वो हो गया अम्ल, देने वाला हो गया क्षार। क्लियर है? चुटकियों में क्वेश्चन हो गया। और कराता हूं मैं आपको प्रैक्टिस। इस अभिक्रिया को देखिए, यहाँ पे SiO2 CaO के साथ क्रिया करके CaSiO3 बना रहा है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन अम्ल है कौन क्षारीय है, दोनों ऑक्साइड है। ऑक्साइड आयन सिद्धांत लगाइए। ऑक्साइड आयन समझ में नहीं आ रहा है तो ओ परमाणु को पकड़ लीजिए। तो यहाँ पे देखिए SiO2 ने क्या किया है, ऑक्सीजन लिया है, CaO ने O परमाणु दिया है, ऑक्सीजन दिया है। तो सर देने वाला कौन लेने वाला कौन, ये बहुत अच्छे से जानते हो। तो CaO के नीचे क्या लिखूंगा, क्षार लिखूंगा, क्योंकि इसने ऑक्साइड आयन दिया है, O परमाणु दिया है, समझने के लिए है ना, बताने के लिए ऑक्साइड आयन ही है। तो सर इसीलिए SiO2 के नीचे अम्ल लिखा है, क्योंकि ये ऑक्साइड आयन ले रहा है, O परमाणु ले रहा है। अगली रिएक्शन, अगली अभिक्रिया ले लीजिए। यहाँ पे MgO CO2 के साथ क्रिया कर रहा है, MgCO3 बना रहा है। तो आपको पहचानना है कि कौन अम्ल है कौन क्षार है, वही सिद्धांत लगाएंगे जी, बहुत सरल है। तो यहाँ पे देखिए कौन O परमाणु यानी कि ऑक्साइड आयन दे रहा है, तो MgO ने O दिया है, किसने लिया है? CO2 ने लिया है। तो यहाँ पे क्षार कौन हुआ? MgO हुआ, CO2 ने लिया है, तभी तो CO2 का CO3 हो गया ना MgCO3 में। तो इसके नीचे क्या लिखूंगा? CO2 नीचे अम्ल, बिल्कुल सही कहा आपने।
भाई क्लियर हुआ आपको? अभी अभिक्रिया ऐसे मैं कुछ नहीं लिखूंगा, सिर्फ डिस्कस करूंगा। C A O S O three के साथ अभिक्रिया कर रहा है, दोनों ऑक्साइड है और बन रहा है C A S O four. आपको बताना है कि सी ए ओ और एस ओ थ्री में कौन अम्ल कौन क्षार, कौन अम्लीय कौन क्षारीय है। बहुत ही आसान है। लक्स फ्लड सिद्धांत के अनुसार आपको यहाँ पे देखना है कि कौन ऑक्साइड आयन दे रहा है। हाँ हाँ समझ गया मैं कौन सा ओ परमाणु दे रहा है, ऐसे भी समझ सकते हैं पहचानने के लिए। तो बताइए सी ए ओ ने क्या किया है? ऑक्सीजन दिया है, किसको दिया है? एस ओ थ्री को दिया है। किसने लिया है? एस ओ थ्री ने लिया है। लेने वाला कौन? अम्ल। तो एस ओ थ्री क्या हुआ? अम्ल हुआ। सी ए ओ क्या हुआ? क्षार हुआ। स्पष्ट है आपको? आगे बढ़े, चलिए फिर अब बात करते हैं लक्स फ्लड उभयधर्मी की। सर एक ऑक्साइड है जिंक ऑक्साइड, जो अक्सर लोगों को परेशान करता है, अभिक्रियाओं में देता है वो, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनर की पसंद होते हैं जो बच्चों में कंफ्यूजन पैदा करते हैं, जो कंसेप्ट को हिला देते हैं, है ना। तो जिंक ऑक्साइड जो है उभयधर्मी है। सर कंसेप्ट को कैसे हिला देंगे? भाई हिला सकता है ना, ये ऑक्साइड आयन दे भी सकता है और ले भी सकता है, और ऐसे ही पदार्थ तो कहलाते हैं उभयधर्मी। कैसे आई जानते हैं। यहाँ पे पहली अभिक्रिया देखिए, पहली अभिक्रिया में जेडन ऑक्साइड यहाँ पे ऑक्साइड आयन देता हुआ दिखाई दे रहा है, तो क्या लिखा हुआ है सर? क्षार होगा, बिल्कुल होगा। दूसरी अभिक्रिया देखिए, यहाँ पे जिंक ऑक्साइड जो है वो ऑक्साइड आयन ले रहा है, तो जब ये लेगा तो ये अम्लीय प्रवृत्ति वाला होगा। क्लियर है? तो यहाँ पे दो अभिक्रियाओं से आपको स्पष्ट हो रहा है कि जो मैंने आपको ऊपर बताया था कि ये ऑक्साइड आयन दे भी सकता है और ले भी सकता है। पहली अभिक्रिया देखिए, यहाँ पे जिंक ऑक्साइड SO3 के साथ अभिक्रिया करके ZnSO4 बना रहा है। तो यहाँ पे जिंक ऑक्साइड से ऑक्साइड आयन निकलकर SO3 में जाता है, जिससे ZnSO4 बन जाता है। क्लियर है? तो यहां से O oxygen गया किसके पास? SO3 के पास। देने वाला कौन? ZnO। लेने वाला कौन? SO3। तो ZnO यहाँ पे क्षार होगा, जबकि SO3 यहाँ पे अम्लीय होगा। क्या यह आपको क्लियर है? आगे बढ़े, एक एग्जाम्पल और लेते हैं। सर इस एग्जाम्पल को देखिए, यहाँ पे जिंक ऑक्साइड और Na2O की अभिक्रिया हुई है, जिससे Na2ZnO2 बना है। तो आप देखिए यहाँ पे इस बार ऑक्सीजन कौन दे रहा है, कौन ले रहा है? तो सर उल्टा हो गया है, इस बार Na2O से ऑक्सीजन जा रही है ZnO में, ZnO जो है ZnO2 में परिवर्तित हो गया है, बदल गया है। तो देने वाला कौन है इस बार? Na2O। लेने वाला कौन है? तो इस बार ये जो पदार्थ है आपका ये क्षारीय होगा, ये क्षार होगा। तो Na2 oxide जो है वो यहाँ पे क्षार है, जबकि ZnO यहाँ पे अम्लीय है। क्लियर है? तो ZnO हमेशा ध्यान रखिएगा, ये ऑक्साइड जो होता है जिंक ऑक्साइड, ये उभयधर्मी ऑक्साइड होता है, क्योंकि ये ऑक्साइड आयन ले भी सकता है और दे भी सकता है। तो आइए अब जानते हैं लक्स फ्लड सिद्धांत के लाभ।
पहला लाभ है ऑक्साइडों के लिए। धातु ऑक्साइड व अधातु ऑक्साइड की अम्लता क्षारकता को प्रभावी रूप से स्पष्ट करता है। बच्चों, आपने इससे पहले तीन अम्ल क्षार सिद्धांत पढ़े हुए हैं। पहला आर्नियस का था, दूसरा आपका ब्रॉन्स्टेड का था, तीसरा आपका लुईस का था। लेकिन ये तीनों सिद्धांत जो होते हैं ये धातु ऑक्साइड और अधातु ऑक्साइड की अम्लता क्षारकता को स्पष्ट नहीं करते हैं। लेकिन लक्स फ्लड सिद्धांत जो है वो कोई भी ऑक्साइड हो, चाहे धातु का ऑक्साइड हो या धातु का ऑक्साइड हो, उनकी अम्लता क्षारकता को बहुत ज्यादा स्पष्ट तरीके से आपको बता देता है, स्पष्ट कर देता है। यह धातु क्रम में उच्च ताप पर लागू होता है। आपको पता है बच्चों, धातु क्रम में अयस्क से अशुद्धियों को दूर करके शुद्ध धातु को प्राप्त किया जाता है। वहां पर उच्च ताप होता है और वहां पे आप ऑक्साइड अक्सर प्रयोग करते हैं। तो वहां पे अगर आपको धातु क्रम में ऑक्साइडों की प्रकृति के बारे में पता है तो इस सिद्धांत की सहायता से आप प्रभावी रूप से शुद्ध धातु को प्राप्त कर सकते हैं। निर्जलीय माध्यम में भी प्रभावी है। बच्चों, ये जो आपका लक्स फ्लड सिद्धांत है इसमें पदार्थ को जल में घोलने की कोई आवश्यकता नहीं होती है, आप बिना घोले ही उसकी प्रकृति के बारे में बता सकते हैं। बच्चों, कोई भी सिद्धांत, चाहे वो लुईस का हो, ब्रॉन्स्टेड का हो या आर्नियस का हो, वो जीनॉन हेक्साफ्लोराइड की प्रकृति को स्पष्ट नहीं करता है। लेकिन लक्स फ्लड सिद्धांत जो है वो जीनॉन हेक्साफ्लोराइड की प्रकृति को स्पष्ट कर देता है, बता देता है। यह सिद्धांत जियोकेमिस्ट्री तथा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अध्ययन में उपयोगी है। बच्चों, आप जानते हैं केमिस्ट्री की बहुत सारी शाखाएं होती हैं, उनमें से दो मुख्य शाखाएं हैं जियोकेमिस्ट्री और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। अब मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं संक्षेप में। जियोकेमिस्ट्री जो होती है ये केमिस्ट्री की वो शाखा होती है जो धरती और अलग-अलग ग्रहों पर होने वाली रासायनिक क्रियाओं के अध्ययन कराती है। और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री तो आप जानते हैं, ये विज्ञान की वो शाखा है जहां पर रासायनिक अभिक्रियाओं में मुक्त होने वाली ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। तो ये दोनों जियोकेमिस्ट्री हो या इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री हो, तो वहां पर भी आपका लक्स फ्लड सिद्धांत जो है वो काफी उपयोगी सिद्ध होता है। कई सारे चीजों को, तथ्यों को ये स्पष्ट कर देता है। यह केवल धातु अधातु ऑक्साइडों में ही प्रभावी है। बच्चों, इस सिद्धांत की जो मुख्य सिद्धांत है वो ही इसके खिलाफ चला जाता है। समझ में नहीं आया बच्चों? ये जो सिद्धांत है लक्स फ्लड का, ये धातु और अधातु ऑक्साइडों में ही लागू होता है। लेकिन जो बाकी पदार्थ हैं, HCl है, अमोनिया है, BF3 है, आपका H2SO4 है, एसिटिक अम्ल है, वहां पर ये फेल हो जाता है, वहां पर ये लागू नहीं होता है, क्योंकि ये केवल धातु ऑक्साइड और अधातु ऑक्साइड में ही लगता है। तो बाकी पदार्थों क्या होगा सर? बाकी पदार्थों की ये अम्लता और क्षारकता को नहीं बता पाएगा। तो ये इसकी एक बड़ी कमी है।
दूसरी कमी ये है कि जी ये जलीय माध्यम में लागू नहीं होता है, इसके लिए आपको पदार्थ जो है वो जल में घोलने की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन उनका क्या करें जो जल में घुले हुए हैं, एच सी एल है, एच एन ओ थ्री है, एच टू एस ओ फोर है, C S three C O O H है, तो उनका क्या करें सर? तो उनके बारे में ये नहीं बताता है, ये केवल निर्जलीय के लिए लागू होता है, जलीय माध्यम के लिए नहीं। धातु आयनों वाली अभिक्रिया में ही प्रभावी होता है। बच्चों अभी आपने ऊपर देखा था कि ये केवल धातु ऑक्साइड और अधातु ऑक्साइड वाली अभिक्रिया में ही लागू होता है। तो अगर कहीं पर धातु आयन नहीं आ रहे हैं, किसी अभिक्रिया में धातु नहीं है, तो ये वहां पर लागू नहीं होगा, उस अभिक्रिया में आप लक्स फ्लड क्षार सिद्धांत नहीं लगा पाएंगे। बच्चों उम्मीद है आज की वीडियो से आपको अम्ल क्षार सिद्धांत का जो चौथा सिद्धांत है लक्स फ्लड सिद्धांत, वो बिल्कुल स्पष्ट हो गया होगा और किसी भी अभिक्रिया में किसी भी ऑक्साइड को देख के आप सरलता से बता पाएंगे कि वो अम्लीय होगा या क्षारीय होगा।